नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं हर्षिता सिंह। लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से ठीक एक दिन पहले बिहार में एनडीए सरकार का कैबिनेट विस्तार हो गया। इसमें BJP और गठबंधन ने मिलकर के पिछड़ा और दलित वर्गों को साधने की पूरी कोशिश की। बता दें कि बीते दिन 21 मंत्रियों को शपथ दिलाई गई, 9 पहले से थे। मंत्रिमंडल विस्तार के बाद अब सरकार में सीएम समेत कुल 30 मंत्री हो गए। लेकिन नीतीश कैबिनेट के विस्तार के बाद सबसे ज्यादा चर्चा हुई तो वो है भूमिहार और यादव जाति को लेकर के। वो जाति जो बिहार में बेहद महत्वपूर्ण है, अच्छी खासी आबादी है, लेकिन इन सब के बाद इनसे BJP जेडीयू ने किनारा किया है। मुस्लिम और यादव जाति के नेताओं को जेडीयू में जगह मिली, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने मुस्लिम और यादव नेताओं को अपने लिस्ट में जगह नहीं दी। जेडीयू की ओर से विजेंद्र यादव और जमा खान को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया, लेकिन BJP ने मुस्लिम और यादव पर भरोसा नहीं किया। ये देखिए कि जब एमएलसी का लिस्ट सामने आया, एमएलसी उम्मीदवारों का जब नाम सामने आया BJP की तरफ से, उस वक्त भी आप देखिए कि शहनवाज हुसैन का पत्ता वहां से काट दिया गया, जिसको लेकर के चर्चा ये शुरू हो गई कि क्या शहनवाज हुसैन, जो कि BJP के काफी करीबी मंत्री बनाए बताए जाते हैं, क्या BJP उनसे किनारा कर रही है या फिर शहनवाज हुसैन को BJP में मुस्लिम होने की सजा मिल रही है, या फिर शहनवाज हुसैन को लेकर के BJP की कोई बड़ी प्लानिंग चल रही है कि उन्हें लोकसभा चुनाव लड़वाया जाएगा। लेकिन जब कैबिनेट मंत्रियों की लिस्ट सामने आई तो BJP इस कोटे से जितने भी मंत्री हैं, देखिए उसमें एक भी आ, मुस्लिम जाति से आपको नजर नहीं आएंगे, यादव जाति से आपको नजर नहीं आएंगे। अब बात करते हैं विजेंद्र यादव की, तो विजेंद्र यादव जो कि जेडीयू से मंत्री बने हैं, उनके विभाग के बारे में अगर हम बात करें और आपको बताएं कि उन्हें कौन सा विभाग मिला है, तो उन्हें ऊर्जा और योजना विकास विभाग इसके साथ दिया गया है। अब सवाल है कि ऐसा क्यों? जातिगत जनगणना की रिपोर्ट आई, आई और जातिगत जनगणना में सबसे ज्यादा आबादी किसी की थी तो वो यादव जाति की थी। यादव जाति की आबादी 14.3% थी, लेकिन ताजुब की बात है कि इस वोट बैंक पर BJP को भरोसा नहीं है। अब सवाल यह है कि क्या BJP जानती है कि उनकी यादव वोट बैंक पर पकड़ कमजोर है? ये वोट बैंक तेजस्वी यानी कि आरजेडी के हिस्से में ही है, ये उन्हें ही वोट करेंगे। बिहार के यादवों का भरोसा BJP नहीं बल्कि आरजेडी पर है। हालांकि पार्टी ने नंदकिशोर यादव को विधानसभा का अध्यक्ष बनाया है और नंदकिशोर यादव जो है वो यादव समाज से ही आते हैं, तो BJP ने अपने कुनबे में मंत्री के रूप में किसी को लेकिन यादव समाज से जगह नहीं दी, यानी यादव का पत्ता साफ कर लिया है। लेकिन जेडीयू ने एक यादव मंत्री बनाया है। देखिए, बिहार में जाति आधारित सर्वे आने के बाद कहा जा रहा था कि कई राजनीतिक दलों के निशाने पर यादव समाज है। मध्य प्रदेश में यादव सीएम देकर के जब BJP ने यादव सीएम दिया तो कहा जा रहा था कि BJP बिहार में गेम सेट करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। कुल मिलाकर के बिहार में हुए जातिगत सर्वे का असर इस मंत्रिमंडल विस्तार पर नहीं दिखा। और इस मंत्रिमंडल को अगर आप देखेंगे, एनडीए का जो मंत्रिमंडल, नया मंत्रिमंडल जो बना है, उसमें अगर आप देखें तो काफी बैलेंस तरीके से मंत्री बनाया गया है। जैसे कि अगर आप BJP की लिस्ट को देखें तो वहां से यादव और मुस्लिम गायब है, लेकिन उधर जेडीयू ने अपने तरफ से जमा खान और विजेंद्र यादव, दो यादव, देखिए कि एक यादव और एक मुस्लिम मंत्री को देकर के कहीं ना कहीं ये जो बैलेंस है वो करने की कोशिश की है। लेकिन वहीं BJP की तरफ से एक भी मुस्लिम चेहरा ना उतारने को लेकर के, एक भी यादव चेहरा ना उतारने को लेकर के एक बार फिर से कई तरह के सवाल खड़े किए जा रहे हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। बिहार की तमाम खबरों के लिए बने रहे Bihar Tak के साथ।